आज के इस वीडियो में आप सभी को बताने वालों कि कैसे आपको उबर अप्लिकेशन पर अगर आपने प्रिविएश्ली एडिट कर रखें कोई शावी पेमेंट मेंथट सेव कर रखा है तो आप इस इंस्टेंट के इंस्टेंट डिलेट कर सकते उस पेमेंट मेंथट को तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मेरे नाम जान लीजिए मैं हूँ अनिकेज और आप देख रहे हैं टेक इन्वेंटेड तो आपको साइड में स्क्रीन सुकर देता हूँ प्लीज आप वहां पे धियान दीजिए तो यहां पर आप देख सकते हूँ कुछ इस तरका इं आपको सुक करेगा तो यहां पर आप देख सकते हूँ बीच में एक ऑप्सिन आ रहा है वालेट का तो आपको इस पर क्लिक कर देना है अगर आप स्लाइट करते हो तो यहां पर आपको नीचे ऑप्सिन मिल जाएंगे जो भी आपने पिमेंट्स मेथड एड़ कर रखोंगे चाहे हो UPI ID हो चाहे कोई भी अकाउंट हो कोई भी वालेट हो Amazon पे वालेट हो Paytm वालेट हो या फिर कोई भी debit card credit card जो भी payments options आपके saved होंगे यहां पर आपको सुकर दिया जाएगा अगर आपको add करना तो मैंने उस पर separately मैंने dedicated video बना रख़ा है link description में उस वीडियो का आप लिए वीडियो देख सकते हो तो आपको करना क्या है जो भी अकाउंट जो भी आपको payment option डिलेट करना है सिंपल आपको उस पर टैप कर देना है यहां पर आप देख सकते हो आपको बता दू जैसे Amazon पे उसके नीचे आपको balance हो कर दिया जाएगा कि आपका Amazon Pay Balance में कितना amount है तो गाइज उसके जस नीचे एक option मिलता है remove payment method तो गाइज अगर आपको remove करना है तो simple आपको उस पर टैप कर देना है आपको confirmation मांगेगा और 110% कुछी seconds में आपका payment option डिलेट हो जाएगा आपके Uber application में आपके Uber application के account से तो गाइज मैंने आपको completely tutorial दे दिया है completely मैंने आपको step बता दिया कि कैसे आपको अपने Uber application में से payment option डिलेट करना है So guys I hope आपको वीडियो अच्छी लगी हो इस वीडियो से मरत मिली हो तो guys please इस वीडियो को like कर देना और हमाने channel को गर देना है subscribe क्यों हमाँ आप सबी के लिए सिर्फ और सिर्फ आप सबी के लिए कुछ इसी तरी के valuable content लाते रहते हैं तो फिर से मिलते हैं next वीडियो में तब आप से वार